धान खरीदी मामले में किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, गड़बड़ी करने वालों को जेल भेजा जाएगा, ये कहना है प्रदेश के सहकारिता मंत्री अरविंद भदौरिया का। जबलपुर में पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने लव जिहाद और पश्चिम बंगाल जैसे विषयों पर अपनी बात रखी। देखिए इस रिपोर्ट में। प्रदेश के सहकारिता मंत्री अरविंद भदौरिया जबलपुर दौरे पर पहुंचे। इस दौरान मीडिया से रूबरू हुए। उन्होंने धान खरीदी मामले में कहा कि घोटाला करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा, फिर वो किसी भी पार्टी का क्यों ना हो। इस दौरान उन्होंने मंदसौर में हुए घोटाले के मामले में एफ I R दर्ज कराने की बात कही। उन्होंने दोबारा जबलपुर आकर सभी जिले में दौरा करने की बात भी कही।
मैं देखता हूँ, कल भी मैं चार घंटे बैठा था इस विभाग की मीटिंग के लिए। हमारा नरहरी जो मार्कफेड का एम डी है, हमारे पी एस जो उमराव हैं, इन सब के साथ मैं बैठा था। आपको एक भी शिकायत कहीं मिलेगी, छोड़ूंगा नहीं। मैं अरविंद भदौरिया हूँ, मैं छोड़ूंगा नहीं बगैर जेल जेल जाए हुए। अभी मंदसौर में ऐसे तीन करोड़ का कोई घोटाला करने की कोशिश की, आज उस पर एफ I R करा के अंदर करवा देंगे उसको, जो है ना हर प्रकार की कार्रवाई करेंगे। किसान कोई भी हो, कितना बड़ा भी आदमी हो और किसी भी पार्टी का आदमी हो, अगर गड़बड़ कहीं दिखी तो ये छोड़ने वाला नहीं है। जांच प्रक्रिया में हो सकता विलंब हो सकता है, लेकिन बचेगा कोई नहीं। मैं फोकस्ड होकर एक बार फिर जबलपुर आऊँगा, पूरे संभाग के सभी जिलों में दौरे करूँगा और जनता के साथ साथ अपने कार्यकर्ताओं के साथ साथ बाकी किसानों से भी संवाद करेंगे। कहीं कोई एरर हुआ है उसके हम जो है ना जांच करा के कार्रवाई करेंगे।
प्रदेश में संबल समर्थन मूल्य पर अनाज खरीदने वाली संस्थाओं की चर्चा करते हुए मंत्री श्री भदौरिया ने कहा कि प्रदेश में चार हज़ार पाँच सौ सोलह वर्किंग सोसाइटियां हैं। आत्मनिर्भर भारत के तहत इन संस्थाओं को मजबूत बनाने और अन्य प्रोजेक्टों के लिए सात हज़ार चार सौ करोड़ की राशि प्राप्त हुई है।
हमारी टोटल मिला के चार हज़ार पाँच सौ सोलह पैक्स सोसाइटियाँ हैं, लगभग सभी वर्किंग में है। चार चार सौ सोसाइटियों को कांग्रेस के लोग बिठाल गए थे, जो Kamalnath जी थे कर्जा माफी का झूठा वादा करके बर्बाद कर देते। अभी आठ सौ करोड़ रुपए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हमारे पैक्स सोसाइटियों को स्ट्रेंथनिंग के लिए, ताकत के लिए दिया है। इसमें एक बड़ा बड़ा हम काम करने वाले हैं। आत्मनिर्भर भारत के तहत हमको सात हज़ार चार सौ करोड़ रुपए मिला है, तो उसमें जो है ना हमारी पैक्स सोसाइटियों के माध्यम से दो सौ लाख हम एक पैक्स सोसाइटी को दे सकते हैं। किसके लिए? कई प्रकार के प्रोजेक्ट के लिए। आप कोल्ड स्टोर बनाइए, आप जो है ना किसी प्रकार का कोई सब इंडस्ट्री डालिए, दो सौ लाख यानी दो करोड़ रुपए मार्केटिंग सोसाइटियाँ पैक्स सोसाइटियों को मात्र एफ पी ओ पे बड़ा काम कर रहे हैं, तो एक परसेंट के हिसाब से हम उनको पैसे देने को तैयार हैं। ऐसे अभी मध्य प्रदेश में लगभग तीन सौ सोसाइटियों का हमने काम कर लिया है। बाकी भी मैं आपके माध्यम से किसान भाइयों को, सोसाइटियों में जो लोग हैं उनको कहना चाहता हूं कि भैया हम देने को तैयार हैं, आप लोग लीजिए, मात्र एक परसेंट का इंटरेस्ट देना पड़ेगा, जो कि मुझे लगता है हिंदुस्तान में इससे कम इंटरेस्ट कहीं नहीं मिलेगा।
किसान आंदोलन के पीछे विदेशी ताकत होने के सवाल पर उन्होंने कहा कि मोदी सरकार को बदनाम व फेल करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने लव जिहाद के पीछे भी विदेशी फंडिंग होने की बात कही। इस दौरान उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह पर निशाना साधा। साथ ही कहा कि पश्चिम बंगाल में हमारी ताकत को रोकने का काम किया जा रहा है।
मेरा कहना है कि कम्युनिस्ट जो लोग हैं, प्रो नक्सलाइट जो लोग हैं, ये सब चाहते हैं क्या है कि कैसे भी मोदी सरकार को बदनाम किया जाए। दुनिया की इंटरनेशनल ताकत सब क्या चाहती है कि मोदी जी को कैसे बदनाम किया जाए, कैसे फेल किया जाए। इसलिए मुझे लगता है, मैं इसके पीछे भी नहीं, दूसरी बात भी कहता हूँ, जो लव जिहाद है, लव जिहाद के पीछे भी विदेशी फंडिंग होती है और, और चल रही है। मैं यह लव जिहाद का कानून, चाहे किसान का विषय हो, विदेशी फंडिंग से कोई इनकार नहीं किया जा सकता है। ये सब जांच के विषय भी है। मुझे प्रथम दृष्टया लगता है इन सब के पीछे बड़ी विदेशी फंडिंग फंडिंग होके देश को विघातक शक्तियों को ताकत देने का काम। दिग्विजय सिंह जी का कहना था, मैं दिग्विजय सिंह से पूछना चाहता हूं, उन बेटियों को जो बर्बाद हुई घूम रही हैं, उनको उनकी कभी सुना नहीं उन्होंने। लव जिहाद के माध्यम से धर्म परिवर्तन एक घोर आपत्तिजनक है, इसे इस कानून के तहत कठोरतम दंड देंगे।
देखा जाए तो मंत्री भदौरिया का साफ कहना है कि लव जिहाद में विदेशी फंडिंग की जा रही है। Bureau report, M P news, Jabalpur.